हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यामाहा की XSR 155 के बारे में। इंडिया में इस बाइक को लेकर बहुत ज़्यादा लोगों में क्रेज है और इस बाइक को बहुत पसंद किया जा रहा है। ये बाइक इंडिया में कब लॉन्च होगी और इसकी कितनी प्राइस रहने वाली है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, यह बाइक इंडिया में पहले लॉन्च हो जाती, लेकिन यामाहा ने उससे पहले एक और रेट्रो बाइक को इंडिया में लॉन्च किया जिसे एफ जी एक्स के नाम से जाना जाता है, जो कि इंडिया में पूरी तरह से फेल रही है। इसलिए यामाहा कंपनी ने डिसाइड किया है कि XSR 155 को अब इंडिया में लॉन्च करेगी। दोस्तों, यह बाइक एक स्पोर्ट्स नेकेड बाइक है जो कि रेट्रो लुक के साथ में आने वाली है। इसका लुक ही लोगों को काफी पसंद आ रहा है। और बात करें इसके Specs की, तो इसमें आपको एलईडी हेडलैम्प का राउंड शेप में आपको हेडलाइट का सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि टू कंपार्टमेंट में रहने वाला है। और साइड इंडिकेटर की बात करें तो आपको इसमें बल्ब ही मिलने वाला है। सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन मिलने वाला है। टायर आपको ट्यूबलेस मिलने वाले हैं। फ्रंट टायर साइज की बात करें तो आपको 100 बाई एट्टी सेक्शन का मिलेगा और रियर में आपको थोड़ा सा वाइडर मिल जाएगा 140 बाई सेवेंटी सेक्शन का। एलॉय व्हील की बात करें तो आपको 17 इंच की एलॉय व्हील मिलने वाली है, जो कि फ्रंट और रियर दोनों में सेम रहने वाली है। बात करें इसके इंजन की तो आपको सेम वही इंजन मिलेगा जो कि आपको Yamaha M T one five में देखने को मिलता है। इंजन 155 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन मिलेगा, जो कि 19.3 पीएस का पावर एंड 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। इस बाइक में आपको सिंगल सीट मिलने वाली है, जो पिलियन राइडर और राइडर दोनों के लिए कंफर्टेबल रहने वाली है। फ्यूल टैंक इसमें आपको 10 लीटर का मिलेगा और इसकी माइलेज 45 से लेकर 48 किलोमीटर तक आपको इजीली इसमें मिलने वाली है। मीटर कंसोल की बात करें तो आपको इसमें फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलेगा, जो कि राउंड शेप में रहेगा, जैसा कि आपको टीवीएस रॉनिन में देखने को मिलता है, सेम वैसा ही आपको इसमें भी मीटर कंसोल देखने को मिलेगा। दोस्तों, यह बाइक इंडिया में 2023 में नवंबर या दिसंबर महीने में लॉन्च हो सकती है। बात करें इसके प्राइस की तो आपको इंडिया में इसका प्राइस एक्सपेक्टेड है वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपए के आसपास और ऑन रोड ये जा सकती है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड के रुपए के आसपास। आप लोग comment करके बताओ आपको यह बाइक कैसी लगी और यह बाइक इंडिया में लॉन्च होती है तो कौन-कौन इस बाइक को लेने के लिए एक्साइटेड है, comment करके जरूर बताना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो SUBSCRIBE कर लीजिए। बाइक से रिलेटेड ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.